कोई लक्ष्य मनुष्य के साहस से बड़ा नहीं, हारा वही जो लड़ा नहीं। नमस्कार साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार pvrstudy में। उम्मीद है कि आप सभी अच्छे हैं और आपकी पढ़ाई एकदम मस्त चल रही है। हमारी आवाज़ अच्छी अगर आ रही है और हम थोड़ा हील डोल पा रहे हैं तो आप लोग सभी यस यस लिख के कमेंट करें, जिससे कि हम समझ सकें सब बढ़िया है और हम आगे बढ़ सकते हैं। कोई लक्ष्य मनुष्य से बड़ा नहीं, हारा वही जो लड़ा नहीं। तो इसलिए आपको हार नहीं मानना है, पहले लड़ना है, आगे बढ़ना है। अभी ताजी घटना मैं बताऊं, कल की हम लोग जा रहे थे शहर में, आगे रेलवे क्रॉसिंग थी, यहीं शांतिपुरम प्रयागराज इलाहाबाद की बात है, जो लोग इधर साइड से हैं गोहरी रोड पे मालूम होगा। वहां पर ऐसा भीषण जाम लगा था कि कोई भी इंसान कोई भी गाड़ी हिल नहीं रही थी आगे पीछे, समझ रहे हो। और हम लोग ले जा करके अपनी गाड़ी साइड में लगा के एक जगह दुकान पर बैठ गए थे। आधा घंटा तक बैठे थे, फिर तेज से बारिश होने लगी, सब वहीं भीज रहे हैं, ना कोई आगे जा रहा ना पीछे जा रहा है, समझ रहे हो। फिर हमारे पास ऑप्शन ये था कि या तो आगे जाएं, तो आगे तो कोई हिल नहीं रहा, जा नहीं रहा, आगे जाने का ऑप्शन नहीं। दूसरा है कि लौट आए पीछे को, और अब ये भी हिम्मत नहीं कि पीछे को लौट सकते हैं। आप सोचो इतना अगर तगड़ जाम लगा, पीछे को कैसे लौटोगे। लेकिन हम लोगों ने हार नहीं मानी। हमारे साथ एक आशीष सर थे, वो गाड़ी ड्राइविंग कर रहे थे, मैं नीचे उतर के थोड़ा थोड़ा लोगों से रिक्वेस्ट करता रहा। धीरे धीरे 10-20 कदम निकलने के बाद वहां से रास्ता मिल गया और हम लोग बड़े आराम से वापस फिर लौट आए जहां से गए थे वहीं। लेकिन यहाँ से क्या सीखने को मिला? सीखने को ये मिला कि अगर वहीं गाड़ी पे बैठे बैठे देखते कि भैया पीछे तो जगह नहीं, मार जाम लगा है, कैसे होगा कैसे होगा, तो हम भी वहीं खड़े रहते। लेकिन वहां से हमने दो कदम आगे बढ़ाया और आकर के देखा, कोशिश किया और हम वहां से निकल गए। बाकी काफी लोग वहां कई घंटों तक खड़े रहे होंगे। तो ये क्या होती है, ये भी एक नई सीख होती है कि आपको कोई भी अगर मुसीबत बहुत भारी दिख रही है तो वास्तव में वो उतनी भारी होती नहीं है। आपको पहले उससे परिचय करना होता है, उसके पास तक जाना होता है, उसके बाद वो भी लगता है कि हाँ हम भी छोटे ही हैं। अगर आपको भी मैथ नहीं आती है तो यकीन मानिए आप बहुत अच्छी जगह जुड़ गए हैं। और ये भी याद रख के चलिए कि ये क्लास बच्चों के लिए नहीं होती है, हमारी क्लास में अधिकतर बच्चे वाले होते हैं, इतना तो आप समझ ही गए होंगे। आज मुझे लग रहा है कि बहुत कुछ पढ़ लिए हैं तो थोड़ा सा टेस्ट होगा, ठीक है। सबका नाम और कमेंट में देख रहा हूं, बोलूंगा, थोड़ा सब्र रखिए। तो कुछ छोटे छोटे क्वेश्चन होंगे और उनका आप लोग जवाब देंगे। डेढ़ सौ दो सौ बच्चों का ही टेस्ट, ये टेस्ट है। आप लोग अगर छोटी छोटी जीत हासिल करेंगे तो लाइफ में बड़ी जीत भी मिलेगी। आइए बात करते हैं, सबसे छोटा सा नंबर है, फर्स्ट क्वेश्चन है, जो पहले आंसर देगा उसका नाम बोला जाएगा।
Three point five nine two one dot dot dot, ये परिमेय संख्या यानी रेशनल नंबर है या ये अपरिमेय संख्या यानी इरेशनल नंबर है? क्या है ये? आप लोग कोशिश करेंगे। जिनको लग रहा है ये रेशनल नंबर है वो आर लिखेंगे कमेंट में, जिनको लग रहा है इरेशनल नंबर है वो आई। याद रहे ये डॉट डॉट है। दिव्या यादव आपका कमेंट आ रहा है, जितेंद्र कुमार, हर्षित, हर्ष मिश्रा, अनूप, राम प्रताप, रमन, अब्दुल नगीन, सचिन कुशवाहा, प्रियंका सिंह, लौकुश, दिव्य प्रताप जी आपका भी कमेंट आ रहा है, सचिन बुराथी हम्म आपका भी कमेंट आ रहा है, जुग्गू जी आपका कमेंट आ रहा है, यादव राजा आपका भी आ रहा है, इंडियन सोल्डर, रितु कुमारी, वीरेंद्र पाल, संजीत कुमार, रमेश कुमार, शिवम कुमार, प्रिया सिंह, राजनाथ और सीनू कुमारी, अंकित, <coughs> रेनू, कल्पना निषाद और भी तमाम सभी साथियों का बहुत बहुत स्वागत है। सबका नाम लेंगे तो फिर हम यहाँ खड़े नहीं रहेंगे। सबसे पहला इसका जो जवाब दिया है, ऐसी महान आत्मा के नाम तो मैं जरूर बोलूंगा, और उन महान आत्माओं में से सबसे बड़ी महान आत्मा है जिनका नाम है अंबकेश घोष। इन्होंने सबसे पहले बताया है, सपना सैनी दूसरे नंबर पर है, और इन्होंने रेफनल बताया है, सपना जी ने इरेफनल बताया है। भाई सपना का तो सपना हकीकत हो गया, सही है, ये इरेफनल नंबर है। भैया घोष जी आपका गलत है। देखिए ये रेफनल नंबर तब होता जब इसमें कुछ लिमिट होती, मतलब ये डॉट डॉट नहीं होता तब ये रेफनल नंबर हो सकता था। समझ में आया ना? इनका कुछ आता पता नहीं कहां तक है, क्या है इसमें, तब ये क्या है, ये रेफनल नंबर नहीं है। इस तरह की संख्याएं इरेशनल नंबर यानी अपरिमेय संख्या होती है। ठीक है, तो समझ गए, इसका आंसर है ये अपरिमेय संख्या है, नॉट परिमेय संख्या, जिसे इंग्लिश में इरेशनल नंबर कहा जाता है। आज का यक्ष प्रश्न सेकंड नंबर। आइए बात करते हैं दूसरे नंबर पर। पहले में तो आप लोग गड़बड़ हो गए, कुछ लोग हार नहीं मानना है, बस कोशिश करते रहना है। दूसरा क्वेश्चन भी इसी में से ले लो, शून्य एक रेशनल नंबर है या इरेशनल? जीरो। ये क्या है? हिंदी में शून्य बोलते हैं, इंग्लिश में जीरो बोलते हैं, कहो ऐसे तो है ना, जवाब दीजिए। इसको आप अलग तरीके से बताइएगा। जो लोग सोच रहे हैं रेशनल है वो ए लिखेंगे, जो इरेशनल समझ रहे हैं वो बी लिखेंगे। ये कोड है, इससे हम अलग कर पाएंगे सवाल नंबर एक और दो के उत्तर देने वालों को, नहीं तो उसी में सब घुल मिल जाएंगे।
Baby Kumari, Swati, creation, Aanchal, Edison queen, भाई कुछ ऐसे नाम है जिनको एक बार बोल दो ना तीन दिन बुखार चढ़ जाता है, तो मैं बोलता नहीं हूँ, कोशिश यही रहती है। यहाँ पर आप लोगों को मैंने एक ऑप्शन दिया है ए और बी कमेंट करने का। हंड्रेड संख्या पूरे होने पर आप सभी को ढेर सारा थैंक यू। चलिए, तो ये रेशनल नंबर है, जिन्होंने ए कमेंट किया उनका सही है, जिन्होंने ए लिखा उनका भी सही है, और जो भूल चूक से आर लिख रहे हैं उनका भी सही है। जीरो एक रेशनल नंबर है, लेकिन क्यों, वाई? क्योंकि बचपन से जवानी बुढ़ौती तक हम यही पढ़ते आए हैं कि वो संख्या जिसको पी अपान क्यू के फॉर्म में लिखा जा सकता है वो रेशनल नंबर होती है, बशर्ते कुछ टर्म एंड कंडीशन होती है। वो क्या होती है कि क्यू जीरो नहीं हो सकता है। यहां पे देखना, ऐसी नंबर जिसे हम पी अपान क्यू के रूप में लिख सकते हैं, जैसे तीन हो गया तो तीन को हम पी अपान क्यू के रूप में लिख सकते हैं, क्योंकि ऐसा कर सकते हैं, ये रेशनल नंबर है। यहां पे कंडीशन होती है Q does not equal zero, यानी क्यू शून्य के बराबर कभी नहीं हो सकता। अगर क्यू शून्य है, जीरो है, तो फिर वो रेशनल नंबर नहीं है। समझ रहे हो? जैसे इंसान की पहचान होती है कि इंसान के एक का मुंह होता है, नाक एक ही होती है जो आगे से दिखती है। अगर किसी के इधर भी एक नाक है, इधर भी एक है, तो फिर वो इंसान नहीं है। समझ रहे हैं ना? थोड़ा रुकना पड़ता है। आइए, हाँ, यहां पर पी जीरो हो सकता है, पी जीरो हो सकता है, लेकिन क्यू जीरो नहीं हो सकता है। तो यहां पर क्या, यहां पर क्या लफड़ा है भाई? इनको हम जीरो अपान वन कर सकते हैं। यहां पर इस सारे रूल का पालन हो रहा है। क्यू जीरो नहीं है, क्यू वन है, पी जीरो है, जो कि हो सकता है रेशनल नंबर में। तो जीरो क्या है? ये रेशनल नंबर है। अच्छा वो सुना एक बात और, ये तो हो गया ठीक है, अगर इसको पलट दें तो क्या रेशनल रह जाएगा? जैसे अगर हम वन अपान शून्य कर दें तो क्या ये रेशनल नंबर है? क्या ये परिमेय संख्या है? आज टेस्ट हो रहा है, जितना पढ़े हैं हजम हुआ है उसको हम देख रहे हैं कि सही तरीके से बैठा है कि नहीं। अगर ये रेशनल नंबर है तो आप हाँ लिखेंगे या नहीं है तो ना लिखेंगे, केवल हाँ ना। हर क्वेश्चन का जवाब का एक अलग कोड है जिससे हम अलग कर पाए आप लोगों को कि आप किस सवाल का जवाब दे रहे हो। नहीं तो झूठा ही सब उसी में हाँ हाँ करे रहते हैं, आंसर पहले दे देते हैं क्वेश्चन लिखने के पहले।
मैं जिस तरीके से बोला हूं वैसे बोलोगे तब हम जान पाएंगे कि आप हमारा क्वेश्चन बता रहे हो, अपने स्टाइल में बोलोगे तो नहीं। हाँ या ना में कोई बताया? नहीं सुधरोगे तो क्या करें। प्रिया गौड़ सही है, बिल्कुल बहुत अच्छे। सबसे पहला जवाब हमारे तरीके से जो दिया उनका नाम प्रिया गौड़ है। आदित्य कुमार, वीरेंद्र पाल, अंबकेश, अब्दुल, ओम प्रकाश, ठीक है। तो ये रेशनल नंबर नहीं है, जो ना बोल रहे हैं उन्हीं का सही है। This is not rational number. क्यों? क्योंकि ये रेशनल नंबर की धज्जियां उड़ा रहा है इनके जो रूल हैं, समझ रहे हो ना। जैसे कहते हैं ना ट्रैफिक में रूल होता है कि दो पहिया भैया दुइया सवारी बैठेगी, और तुम रोड पे कभी कभी देखे होगे कुछ ऐसी महान आत्माएं अपने देश में है जो पाँच पाँच छः छः बैठ जाती हैं। हाँ, कोई नई बात नहीं है, एक बाइक पे पाँच छह लोग बैठे मैं देखा हूँ। अब बैठे हैं खड़े हैं कैसे हैं, लेकिन बैठते हैं लोग। तो ये क्या है? ये नहीं है, क्योंकि इसमें क्यू जीरो के बराबर है। परिमेय संख्या में रूल होता है कि जो हर है वो जीरो के बराबर नहीं हो सकता। अगर किसी नंबर में हर, हर खेत जोतने वाला नहीं, वैसे तो कुछ लोग को पता ही नहीं होगा कि खेत जोतने वाला हर क्या होता है, लेकिन इसे बोलते हैं इंग्लिश में डेनोमिनेटर, इंग्लिश में डेनोमिनेटर। हो सकता है मेरी स्पेलिंग और उच्चारण कम सही हो, लेकिन बोलते ही हैं। तो ये जो नीचे का नंबर है डेनोमिनेटर यानी हर, वो कभी भी जीरो नहीं हो सकता। अगर किसी नंबर में ये जीरो है तो वो रेशनल नंबर नहीं है। समझ में आया? बीच बीच में मैं रुकता हूं, सांस वांस लेता हूं, परेशान ना रहें। लक्ष्मी कुमारी समझ में आ रहा है? वंदना यादव, अर्जुन, सनी बघेल, सौरभ यादव, सौरभ विश्वकर्मा, रोहित, रिया सिंह, आ रहा है सबको? कुछ बुझा रहा है थोड़ा बहुत कि बस ऐसे चल रहा है हवा में ही? चलिए ठीक है, तो अब इनको साइड करिए, किनारे करिए। आइए कुछ नई दुनिया में चलते हैं। आज का सवाल नंबर तीन या चार कुछ भी हो, तो ये बताओ भैया कि पांच बटा चार और तीन बटा चार, इन दोनों में कौन बड़ा है? अगर इनको हम पी बोलें, क्यू बोलें, इनको पी बोलें, अगर ये बड़ा है तो क्यू लिख के कमेंट करोगे, ये बड़ा है तो पी। जो बड़ा है उसका आंसर देना है। अगर ये भिन्न बड़ी है तो क्यू लिखना, ये बड़ी है तो पी। ये बहुत आसान है, कक्षा दो का बच्चा भी कर लेगा, और अगर उनकी मम्मियां भी देख रही संयोग से तो वो तो जरूर कर लेंगी। रमेश, नीरज, आ, सुहानी, दीक्षा यादव, आ, एक नाम है भाई, इनका नाम है, इनका नाम पढ़ूंगा तो फिर ये लास्ट नाम हो जाएगा आज का, जाने दो।
देखिए हमारे मोबाइल में ना कमेंट मुश्किल से एक सेकंड रुकता है स्क्रीन पर, भागता रहता है, तो मेरा जो पढ़ना ना वो बहुत कंपटीशन वाला होता है। चलिए इसमें अगर हम बड़ी फ्रैक्शन की बात करें तो सबसे पहले जो जवाब दिया उनका नाम लेना बहुत जरूरी है, इंपॉर्टेंट है, उनका नाम है वंदना यादव। वंदना के बाद सपना सैनी, तीसरे नंबर पर हैं अनुज पाल, बहुत अच्छे। इसमें यह भिन्न बड़ी है भैया, देखो इसका एक सिंपल सा सोल्यूशन है जो हर कोई जानते हो। अभी चौदह फरवरी को एक त्योहार आता है, किसको किसको पता है? जानते हो ना? अगर आप कक्षा नौ में आठ में होगे तब भी जानते होगे। देखो उसमें क्या है, चॉकलेट काफी फेमस होता है, इसकी काफी बिक्री होती है। इसके साथ साथ एक और चीज की बिक्री होती है जिसका नाम मैं यहां नहीं बोलूंगा। अब सुनिए, ये क्या है, ये एक चॉकलेट था, ठीक है, इसमें पांच टुकड़े हुए, दो तीन, अब देखो पांच हो गए ना, ठीक है। अगर इन पांच टुकड़ों में से इनके जो हिस्सेदार हैं वो चार हैं खाने वाले, ठीक है, समझना, ये टुकड़े इनके पांच हैं और खाने वाले हिस्सेदार चार हैं। और ये भी एक चॉकलेट है, ये थोड़ा रईस टाइप के हैं, इनकी कंडीशन अलग है। आ, इनके जो पार्ट हैं वो तीन हैं, तीन है, ठीक है, आ, एक दो तीन, इनमें भी खाने वाले कितने? चार। अब ये बताओ किसमें ज्यादा ज्यादा हिस्सा मिलेगा, बताओ किसमें ज्यादा ज्यादा हिस्सा मिलेगा? भैया इसमें भी चॉकलेट जो है खाने वाले चार ही हैं, इसमें भी चार ही हैं, लेकिन इसमें पांच टुकड़े हैं, मतलब कुल मिला के अगर चॉकलेट की संख्या मान लो इनको, चलो इसमें पांच चॉकलेट है, इसमें तीन ही चॉकलेट है, तो किसमें ज्यादा ज्यादा मिलेगा? आ, पी वाले में ज्यादा मिलेगा या क्यू वाले में? भाई जहां ज्यादा माल है वहीं तो ज्यादा मिलेगा ना। अब तुम कहो कि सरकारी स्कूल जैसे राशन जैसे बच्चों को मिड डे मील में मिलता है, आप सबको पता होगा अक्सर, अगर एक लीटर दूध में दस लीटर बना के बच्चों को दे दिया जाए तो वहां पे जो तत्व तो मिलने चाहिए बच्चों को नहीं मिलेंगे, बहुत कम मिलेंगे। लेकिन अगर दस लीटर दूध एक बचवा को दे दिया जाए तो क्या होगा? तब तो फिर उसको बहुत मिलेगा, वो नहा भी सकता है उससे दस लीटर में। तो समझना यहां पर कौन बड़ा है भाई, सिंपल सा लॉजिक है कि जहां पर ज्यादा सामान रहेगा, आप कितने भी छोटे हो, आप जानते हो अगर कोई खाने पीने की चीज मान लो आप छोटे हो तो उतने तक ही होता है, बड़े हो गए तो धन दौलत ले लो। तो जहां ज्यादा है वहां पे अगर हिस्सेदार कम है तो ज्यादा ज्यादा मिलेगा, सिंपल है। अगर किसी एक दंपत्ति के दो लड़के हैं और उनकी प्रॉपर्टी दस करोड़ की है तो भैया पांच पांच करोड़ मिल जाएगा। लेकिन अगर हम जैसे गरीब लोग हैं और दो के बदले चार हैं और अगर दसों लाख की प्रॉपर्टी है तो कितना मिलेगा? एको करोड़ नहीं मिलेगा। समझ रहे हो ना?
अब चलिए, इसमें ज्यादा समझाने की जरूरत नहीं है, बहुत सिंपल था, लेकिन हाँ बता दिया इतना लंबा। अब इसका नेक्स्ट लेवल पे चलिए, इन दोनों में बड़े की बात करें तो ये बड़ा है। क्वेश्चन नंबर चार या पांच कुछ भी लिख लो। अब लेकिन इसमें थोड़ा आपको एक्स्ट्रा बुद्धि लगानी पड़ेगी। इका है पांच बटा सात। अब इन दोनों में कौन बड़ा है, इसमें ऐसा जुगाड़ नहीं लग पाएगा। चलिए जवाब दीजिए। मोहिनी सिंह, हर्ष मिश्रा, सौरभ यादव, सपना सैनी, हाँ जवाब दीजिए फटाफट, मैं सबको देख पा रहा हूं। जो लोग अभी अभी सो के उठे हैं, थोड़ा थोड़ा झिलमिला रहे हैं, मैं उनको भी देख रहा हूं। अरे मुंह धुल के पढ़िए, थोड़ा इज्जत सम्मान के साथ। यहाँ पे डेढ़ सौ बच्चे पढ़ रहे हैं। इन दोनों में कौन बड़ा है? आ, अगर मैं इनका नामकरण कर दूं ए और बी से, तो कौन बड़ा है, ए वाला या बी वाला? देखिए इनके लिए एक सिंपल सा तरीका होता है, पहले उसे सीख लीजिए। सबसे पहला जवाब अगर किसी ने दिया है तो रोहित विश्वकर्मा ने दिया है। आइए भैया हो चाचा, इनको पहले ऐसे लिख लोगे। इसमें दो तरीका होता है, एक सिंपल सा तरीका ये है इनको बड़ा जानने का, आप छोटे शॉर्टकट में जान सकते हो। कैसे? आपको ऐसे क्रॉस मल्टीपल करना है, सात सत्ता उनचास, ये चार पंचे बीस। भैया जिधर की गिनती बड़ा आए उधर का हो गया बड़ा। काहे को? अरे यार इतना बड़ा लफड़ा करना ही नहीं था। तुम ऐसे सोचो कि ये सात है ये चार है, चार का भाग सात में एक बार चला जाएगा पूरा पूरा, एक पूर्ण संख्या जाएगी, लेकिन इसमें सात का भाग पांचवा में एक को बार नहीं जाएगा, तो इसका जो आएगा जीरो पॉइंट समथिंग आएगा, इसका वन पॉइंट समथिंग आएगा। जीरो बड़ा है वन, वन बड़ा है ना, यानी ए वाला बड़ा है। ये तो सीधा सीधा आंसर दिख रहा था ऊपर ही। दूसरा तरीका, जिनको यहां तक नहीं दिख रहा है वो यहां देखें, ऐसे लिख के आपको इनका तिरछा गुणा करना है। सात सत्ता उनचास, इसके खोपड़ी पे लिखो, चार पंचे बीस, इनके खोपड़ी पे लिखो। अब ये बड़ा है ना, आप कह सकते हो कि forty nine is greater than twenty, so seven upon four is greater than five upon seven. समझ में आ रहा है ना? तो आधे से ज्यादा लोग लाइक नहीं कर रहे हो, काहे को? क्लास को आप लोग काहे को नहीं लाइक कर रहे हैं? सभी साथी फटाफट सेशन को लाइक करिए। मैं नहाया नहीं आज, वो अलग बात है, लेकिन क्लास तो स्वच्छ साफ दिख रही ना। हम्म, क्लास तो सही तरीके दिख रही ना। आधा मिनट का ब्रेक, कोई कहीं जाएगा नहीं, एड आएगा तो देख लेना पूरा। बस मैं तुरंत आता हूँ, आधा मिनट, सिर्फ आधा मिनट।
आदित्य यादव तुम्हारा नाम ले रहा हूं बच्चा, रजनी यादव, हर्ष मिश्रा, तो सभी आ गए। एड ओड आया था कुछ का, यस या नो? कुछ एड आया था यस या नो? या फिर मैं मैं ही दिख रहा था इतना पूरा टाइम? अनुष्का शर्मा और विराट कोहली दिखे थे नहीं तुम्हें? चलिए अब बात करते हैं, ये तो हो गया, इसके बारे में आप समझ गए। हम आज छोटे छोटे क्वेश्चन शामिल कर रहे हैं, ये टेस्ट हो रहा है एक प्रकार से, ठीक है, Basic maths का। तो इसमें हम हर एक हिस्सा पकड़ेंगे, टटोलेंगे, ठीक है। आइए मेरे भाई बहुत ईमानदारी से बताना, ठीक है। आ, ये मैंने एक त्रिभुज बनाया है जिसे समकोण त्रिभुज बोलते हैं, राइट एंगल ट्राइंगल। जिनको math नहीं आती क्लास रोज देखो, ईमानदारी से पक्का आएगी, रोज देखो लेकिन डेली। इसमें एक एंगल है 90 डिग्री का, जिसका नाम है बी, इसका नाम है ए, इसका नाम है सी। यहां बी लिखना सिंगल, बी भी नहीं लिखना, रात का टाइम है। चलो आज मैंने एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट देखा है, बताऊंगा बाद में। ये बताइए अगर मैं एंगल ए को भी 90 अंश बोल दूं तो क्या ये पॉसिबल है कि किसी एक त्रिभुज में दो कोण 90 अंश के हो सकते हैं क्या? इसका जवाब आप ऐसे दोगे, अगर हां तो यच लिखोगे, अगर ना तो यन। ये कोड है आंसर का। बताओ क्या किसी समकोण त्रिभुज में या कोई भी प्रकार का त्रिभुज है, क्या उसमें दो कोण 90 हो सकते हैं? बोलो। और अगर हां तो क्यों, और अगर नहीं तो क्यों? जवाब दीजिए फटाफट। आंसर देने का यह तरीका है, अगर हां तो यच लिखेंगे, अगर ना तो यन। आ, सबसे पहला जवाब दीक्षा यादव ने दिया है, इन्होंने कहा है हां। नितेश जी ने ना बोला है और कुछ लोग हां बोल रहे हैं, कुछ लोग ना बोल रहे हैं। ए चचा, यहाँ कोनो बुझौलिया नहीं होती है कि क्यों हाँ क्यों ना, क्यों हाँ क्यों ना। अरे थोड़ा बुद्धि दिमाग जो बक्सा में बंद करके रखे उसको निकाल के लेके आओ, समझ रहे हैं ना। यहां पर एक इंपॉर्टेंट बात बताना चाहूंगा, कुछ ऐसी भी महान आत्माएं हैं जो कहती हैं कि जो कक्षा दस वर्ष में साइन थीटा कॉस थीटा करते हैं उसका नौकरी में क्या मतलब यूज होता है।
लाइफ में क्या यूज़ होता है? देखो math में जो सवाल किए जाते हैं, जितने ही कठिन कैलकुलेशन होता है ना, तुम्हारा बुद्धि और दिमाग उतना ज्यादा एक्टिव होता है, और जितना ज्यादा उसको रगड़ा जाता है उतना ज्यादा मजबूत बनता है। तो पढ़ाई का ये मतलब नहीं है कि अगर पुलिस में भर्ती हो गए तो तुम वहाँ जाके साइन थीटा कॉस थीटा का मान बताओगे, वहाँ तुम अपराधियों को पकड़ के मारो पीटोगे, उनसे हिसाब किताब करोगे, व्यवस्था कानून व्यवस्था संभालोगे, लेकिन वहाँ पे ये चीज नहीं लगेगा, math नहीं लगेगी, लेकिन तुम्हारे दिमाग का वो लेवल बनाया जाता है। आपको पता है ना, जो पुलिस में विशेष रूप से अगर भर्ती होते हैं उनको स्टार्टिंग में जब ट्रेनिंग होती है तो गोली वोली चलाना सिखाया जाता है, लेकिन कुछ ऐसे भी पुलिसकर्मी होते हैं जिनकी पूरी लाइफ बीत जाती है, कभी एक बार फायर नहीं करने का मौका मिलता, पूरे 20 साल 25 साल निकल जाते हैं, होता है ना ऐसा। लेकिन सिखाया क्यों जाता है? क्योंकि उनको उस काबिल बनाया जाता है, बस यही मतलब होता है। तो वैसे यहाँ पर भी आपको करना है, वो क्या करना है सुनिए। हाँ, यहाँ पर दो कोण 90 अंश के नहीं हो सकते हैं, सेम वैसे जैसे एक म्यान में दो तलवार नहीं हो सकती है और एक जंगल में दो राजा नहीं हो सकते, वैसे एक त्रिभुज में दो समकोण नहीं हो सकता है। ये तो एक मजाक की बात थी, सीरियसली बात समझो। सीरियसली बात यह होती मेरे भाई कि कोई भी जो त्रिभुज होता है उसके तीनों कोणों का योगफल 180 अंश होता है, ठीक है। और अगर आप जैसे महान गणितज्ञ दो ही कोण का नाम मतलब मान 90 90 रख के 180 पूरा कर दें तो ये तीसरका का भिक्षा मांगेगा, इसका भी तो कोई मान होगा कि नहीं, समझ रहे हो ना। अगर किसी इंसान के तीन संतानें हैं, तीन बच्चे हैं, और उसकी जो प्रॉपर्टी जायदाद घर द्वार में है, अगर दुइयों को सब दे दे तो तीसरका क्या करेगा? तीसरका उन दोनों को बर्बाद करने पर लग जाएगा, समझ रहे हो, गड़बड़ हो जाएगा। तो समझ गए ना, एक बार बोले हाँ। किसी भी त्रिभुज में दो कोण 90 अंश नहीं हो सकता, समकोण नहीं हो सकता। इसका कारण यह है कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 180 अंश होता है। अगर हम सिर्फ दो ही कोण का मान 90 90 कर देंगे 180 हो जाएगा, तो तीसरका कहाँ जाएगा? इसका भी तो कुछ वैल्यू है ना, इसकी भी तो कुछ हिस्सा है ना इसमें, तो ये 90 से कम ही होगा। समझ गए? एक बार बोले हाँ, यस, सभी समझ गए? का हो, काहे का नहीं बोला था एक को जने। आ, एक मिनट रुकना, डिब्बा बोतल कहाँ गया मेरा? तो आगे बढ़े, अब सभी समझ गए ना? एक बार हाँ ना तो कम से कम बोलो कुछ ना कुछ।
नारायण माली का भैया तू आया। चलिए आगे बढ़े फिर। तो ये समझ गए ना कहानी आप, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अच्छा एक और लॉजिक पे चलते हैं। ये टेस्ट हो रहा है, याद रखिएगा, बार बार याद दिला रहा हूं कि ये Basic Maths का टेस्ट है और टेस्ट का टाइम सैटरडे को होता है, पहला नंबर। दूसरा नंबर हमारे खोपड़ी पर डिपेंड करता है, निर्भर करता है इस पे। कभी कभी मेरा मन बीच में पढ़ाने का नहीं रहता तो मैं टेस्ट कर देता हूँ बीच बीच में, ठीक है, क्योंकि पढ़ाने के लिए दिमाग ज़्यादा लगाना पड़ता है, कंटेंट बनाना पड़ता है, क्या पढ़ाना है इसके आगे, उसमें क्या क्या कैसे कैसे होगा, उसको हमें भी समझना पड़ता है। हमें कोई कंप्यूटर की मेमोरी नहीं, क्योंकि दिन भर में दस से बारह क्लास होती math की, तो सब में अलग अलग चीज़ पढ़ाया जाता है, तो उसको भी समझना पड़ता है, हिसाब किताब रखना पड़ता है कि हाँ किस क्लास किस बैच में क्या पढ़ाया गया, उसमें क्या पढ़ाया जाएगा, उसमें क्या छोड़ना है, क्या पढ़ाना है, क्या कैसे करना है, ये सब हिसाब किताब बनाना पड़ता है। आपने दो नोट्स तीन बनाया होगा ना, हमारे यहाँ कम से कम तीस चालीस नोट्स हैं math के, सिर्फ अधिकतर भरे हुए हैं, लेकिन उनको भी पलटना पड़ता है कभी कभी, हाँ इसमें क्या है उसमें क्या है। आइए तो दूसरी बात क्या कर रहे थे कि एक कोई त्रिभुज है, त्रिभुज की भुजाएं हैं जिनके मान है पंद्रह सेंटीमीटर, बारह सेंटीमीटर और आठ सेंटीमीटर। तो इन तीनों भुजाओं में से हाइपोटेनियस यानी कर्ण कौन सी भुजा है बताओ। रानी गुप्ता, अर्जुन चौहान, मोहिनी सिंह, सत्या यादव, दीक्षा यादव, प्रांशु राजपूत, अनुज पाल, बताओ फटाफट। इसमें से मैंने पूछा कि कर्ण कौन सी भुजा हो सकती है। कर्ण को इंग्लिश में हाइपोटेनियस बोला जाता है। इंग्लिश मीडियम वाले या फिर हिंदी भाषी राज्य से जो छात्र नहीं है वो समझे। सबसे पहला जवाब किसी ने दिया है तो उनका नाम है मोहम्मद शफीक। सपना सैनी सेकंड नंबर पर है, लेकिन अब की बार सपना जी का सपना खराब हो गया, गड़बड़ हो गया, इनका आंसर गलत है। और दूसरा सही आंसर दिया है शिवम त्रिपाठी जी ने, तीसरा मिस्टर क्रिएशन ने दिया है, एम आर क्रिएशन, चौथा नारायण माली। तो भैया बाबू राजा इसका सही आंसर पंद्रह है। काहे को? आप कहोगे ऐसा काहे को? ऐसा इसलिए कि किसी भी त्रिभुज में जो कर्ण होती है, मतलब किसी भी नहीं, फिलहाल समकोण त्रिभुज की बात करें क्योंकि समकोण त्रिभुज में ही ऐसी स्थिति आती है। समकोण त्रिभुज में जो कर्ण होती है, हाइपोटेनियस होती है, उस साइड का मान सबसे ज्यादा होता है। ये फैक्ट है, ये फैक्ट ऐसे जान लो तुम, जैसे पूरे ब्रह्मांड में एक ही सूर्य चमकता दिखता ना तुम्हें, वैसे ये भी मान लो math में, बस इससे ज्यादा तुम्हें कहीं जरूरत नहीं पड़ेगी लाइफ में। हाँ इसका भी कारण होता है, इसके पीछे भी बड़ी math होती है, लेकिन वो तुम्हें जरूरत नहीं है। तो किसी भी समकोण त्रिभुज में कर्ण यानी हाइपोटेनियस सबसे बड़ी भुजा होती है, बेस यानी आधार और परपेंडिकुलर यानी लंब, ये कुछ भी हो सकते हैं, इनकी अदली बदली हो सकती है, लेकिन इसकी बदली अदली नहीं हो सकती है।
समझ रहे हो ना? जैसे देखो होगे पुलिस डिपार्टमेंट में जो आ, मतलब सिपाही रैंक के लोग होते हैं उनकी अदली बदली होती है, एक दूसरे की ड्यूटी पे एक दूसरे रह सकते हैं अगर एक छुट्टी पे चले गए। लेकिन आप कहो कि पुलिस वाले की ड्यूटी पे जहाँ पे कोई मतलब कांस्टेबल था वहाँ पे लाके एसपी जी को बैठा दो तो, तो एसपी जी वहाँ पे नहीं बैठेंगे जहाँ कांस्टेबल की ड्यूटी होगी, उनकी अलग लेवल अलग काम होता है। समझ गए ना? तो ये सबको समझ में आ गया? यस। ये जो फैक्ट यहाँ पे बता रहा हूँ ये math की भाषा में, math की दुनिया में बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि आप सभी को आने चाहिए, पक्का आने चाहिए। एक और खतरनाक फैक्ट, चलिए ध्यान दीजिएगा, ईमानदारी से देखिएगा, मगर देखिएगा मगर प्यार से। इस जीव का नाम जान रहे हो क्या है? क्या बोलते हैं इसे? पूजा सिंह, अगस्त यादव, कहो सितंबर कहाँ गए? आइए बताइए क्या है ये? आ, इसको हिंदी में वर्ग बोलते हैं, इंग्लिश में स्क्वायर बोलते हैं। स्पेलिंग सही है ना हमारी? शायद सही होगी। चलो अब देखो, आ, इनके नामकरण में कर देता हूं ए बी सी डी, ठीक है, पक्का डन, वर्ग है, ठीक है। अब देखो, हाँ इनकी ये क्या है इसका, हाँ हाँ चलो इनकी उनकी तो बाद में करना, आ, पहले ये बताओ एसी को क्या बोलते हैं, ये कौन सी रेखा है, इसको क्या बोलते हैं? अम्म, मैं भी तो याद कर लूं, क्या बोलते हैं इसको? अरे अरे ये एसी को क्या बोलते हैं, मतलब वर्ग के अंदर जो ऐसे लाइन होती है उसको क्या बोलते हैं, नाम बताओ इसका। नहीं बता पाओगे तो मैं बताऊंगा पानी पी के, जाना नहीं। हम्म, सबसे पहला जवाब एम आर क्रिएशन ने दिया है, दीक्षा यादव दूसरे नंबर पर। आ, ये डायगोनल है, आ, डायगोनल को हिंदी में विकर्ण बोलते हैं। क्या बोलते हैं चाचा इनको? इनको विकर्ण बोलते हैं। अच्छा जब तुम इतने जानते हो तो फिर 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 ये बताओ, अगर मैंने कहा कि इनकी लंबाई पंद्रह सेंटीमीटर है, कितना है? पंद्रह सेंटीमीटर। रुक जा, थमा रहा थोड़ के।
पंद्रह सेंटीमीटर। तो ये बताओ भैया कि ये जो डी बी डी है ये कितना होगी? अगर ए सी पंद्रह सेंटीमीटर है तो बी डी कितना होगी? कितना होगा? जवाब दीजिए फटाफट, जवाब दीजिए बी डी कितना होगा। इंपॉर्टेंट कुछ बातें स्क्रीन पर दिखा रहा हूं, इनको देख लीजिए प्यार से। ये पांच सितंबर की जो डेट है इसे पांच अक्टूबर तक बढ़ा दिया गया है। स्पेशली DELED वाले बड़े मजबूर होते हैं, ऐसी अवस्था में होते हैं, शादी ब्याह हो जाने के बाद वो कॉलेज स्कूल जाने के लायक नहीं होते हैं, टाइम नहीं बचता है, तो वो काफ़ी हैरान होते हैं, टेंशन में रहते हैं, काफ़ी डिप्रेशन में। उनके लिए मैंने पूरे फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट कर दिया है पाँच अक्टूबर तक कोई भी btc का छः महीना या उससे अधिक का कोर्स ज्वाइन करने पर। अगर ढंग से पूरा कोर्स देखेंगे, पूरी गारंटी है DELED वाले को पूरा का पूरा पच्चीस में पच्चीस math में मिलता है। दूसरा इंपॉर्टेंट है, इसको देख लीजिए, मैं तुरंत क्लास में चल रहा हूं, बस आधा मिनट लगेगा। कोई भी छात्र के जन्मदिन पर उसको किसी भी छह महीना या उससे अधिक के कोर्स पर पूरे पचास परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, यानी सौ रुपये का कोर्स मात्र पचास रुपये में मिलेगा। ये भी देख लीजिए, ये भी देख लीजिए, क्लास का टाइम है ये, देख लिए। फर्स्ट सेकंड खत्म होने के बाद थर्ड और फोर्थ चलेगा, ये भी देख लीजिए, देख लिए। मेरी शक्ल भी देख लीजिए, फिर मेरे साथ में टकलू सर को मेरे देख लीजिए, साथी हमारे ये। उसके बाद में एक चैटिंग है, इसको भी देख लीजिए, बड़ी सीक्रेट चैटिंग है, यहाँ पे मैं आपको दिखाई दे रहा हूँ। ये हमारे स्टूडेंट हैं जिन्होंने कोर्स लिया था, इनको देख लीजिए, ये प्रीमियम कोर्स वाले बच्चे हैं। मैं आपकी क्लास पिछले साल से ले रही हूँ DELED सेकंड सेमेस्टर के, मुझे समझ में भी बहुत अच्छे से आता है। Thank you so much, आप बहुत ही अच्छा पढ़ाते हैं। मेरा फर्स्ट सेमेस्टर में बाईस नंबर था, पच्चीस नंबर में, दिख रहा है ना स्क्रीन पर, तो ये इसलिए रखा गया है, इसको मैं इनको समझाया नहीं था, इन्होंने अपने दिल से सारी बातें रात में दस बजे भेजा था, अगले दिन इनको रिप्लाई मिला था जो भी, ठीक है। तो अगर आप भी btc DELED वाले हैं या कोई भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, math नहीं आती है, तो आपके लिए बहुत अच्छा चांस है। तो क्लास में चलें, पंद्रह आएगा उसका आंसर बिल्कुल सही है, जो पंद्रह बताया उनका सही है, ठीक है। कोई कुछ कहना चाहेंगे इन सभी स्क्रीन पे जो दिखाया गया इनके बारे में? कितना आएगा? पंद्रह, पंद्रह सेंटीमीटर आंसर आएगा। डन, हटाओ इनको, भगाओ भगाओ। चलो अब कुछ नया क्वेश्चन करते हैं। हाँ, नया में क्या है, अभी अभी मैंने आपको वर्ग और घन बताया था, तो भैया लगे हाथ ही बताओ कि सोलह का स्क्वायर क्या होगा।
सबसे पहले कौन बताएगा? चलो, बीडी आएगा 15 सेंटीमीटर, क्यों आएगा, इसके पीछे क्या कारण है? क्योंकि किसी भी वर्ग यानी स्क्वायर की जो डायगोनल होती है वो हमेशा इक्वल होती है, बराबर होती है, और एक दूसरे को समद्विभाजित भी करती है ना। समद्विभाजित करना शायद इंग्लिश में पता नहीं क्या बोलते हैं, छोड़ो, समद्विभाजित करती हिंदी में समझ लो। DELED की भी क्लास है यार, टाइम बहुत कम बचा है। आप सभी सेशन को लाइक करो भैया, देखो आपका जिम्मेदारी है क्लास को लाइक और शेयर करना, ऐसे मजा नहीं आती बिल्कुल। दिल तो पहले से टूटा, उसकी चटनी मत बनाओ, कम से कम सेशन को लाइक तो किया करो ना। 256 कोई आंसर दिया है सबसे पहले, आ, उनका नाम मैं जरूर बोलूंगा। दो सौ छप्पन आएगा, बिल्कुल सही जवाब है। सबसे पहला जो जवाब आया है वो प्रांशु राजपूत का आया है, और अंकित पाल उसके पहले हैं भाई, अंकित बहुत अच्छे। नारायण माली, रेनू यादव, रंजन, सचिन बहुत अच्छे। दो सौ पच्चीस नहीं आएगा ये चाचा, दो सौ छप्पन आएगा। कुछ लोग दो सौ पच्चीस भी लिख रहे हैं। अच्छा तो एक बात बताओ, एक बात बताओ तुम, वो क्या है पता है? वो ये है, इसका वर्गमूल क्या होगा? ये बहुत आसान है, बहुत आसान है, एकदम सिंपल है रे बाबा, एकदम सिंपल है। क्या होगा? आ, तो इसको बता दीजिए, उसके बाद आज का टाइम ओवर होता है। फिलहाल टाइम बहुत कम बचा है, DELED का क्लास रात दस बजे से है, तो मुझे भी कुछ यहाँ पे एक्टिविटी करनी पड़ती क्लास के पहले। ये लास्ट क्वेश्चन है आज का। आज टेस्ट हो रहा था जिसमें हमने छोटे छोटे बहुत सारे क्वेश्चन शामिल किए, आप लोगों ने कोशिश किया, बहुत बहुत थैंक यू। इसका सबसे पहला सही जवाब कोई देगा? अरे दशमलव लगा है चचा, दशमलव लगा भैया, अंकित ने बताया है, और कल्पना निषाद। सबसे पहला जवाब कल्पना का सही है, थोड़ा और उसमें किया जा सकता था लेकिन फिर भी सही है। नीलान सागर गलत है, ये कैसे बत्तीस कैसे आएगा? देखिए सिंपल है, इसमें आप दशमलव हटाएंगे जब तो ये 225 बटा सौ हो जाएगा, क्योंकि दो अंक पर दशमलव लगा है। 225 का वर्गमूल 15 आएगा, सबको पता है, 100 का आएगा 10, 15 बटा 10, इसे 1.5 भी कर सकते हो, 1.5 या 15 बटा 10 दोनों सही है। समझ में आया ना? कहो भैया सही है ना? ठीक है, तो ये आज का क्लास यहीं पे डन होता है।